आज भारत मंडपम विक्स्तित भारत की अम्रित यात्रा में एक और बड़ी उपलब्दी का साक्षी बन रहा है सहकार से सम्रुद्धी सहकार से सम्रुद्धी का जो संकल्प देश ने लिया है उसे साकार करने के दिशा में आज हम और आगे बढ़ रहे हैं खेती और किसानी की नीव को मजबुत करने में सहकारिता की शक्ति की बहुत बड़ी भूमिका है इस सोच के साथ हमने अलग सहकारिता मंत्राले का गठन किया और अब इसी सोच के साथ आज का एकारकम हो रहा है आज हमने अपने किसानों के लिए दुनिया की सबसे बड़ी स्टोरेज स्कीम या भंडारन स्कीम शुरू की है इसके तहट देश के कोने कोने में हजारों वेर हाउसिस बनाए जाएंगे हजारों गोदाम बनाए जाएंगे आज अठारा हजार पैस के कंप्रिटराइजेशन का बड़ा काम भी पूरा हुआ है यह सभी काम देश में क्रिशी इंफ्रास्रेक्टर को नया विस्तार देंगे क्रिशी को आधुनिक टेक्नोलोजी से जोड़ेंगे मैं आप सभी को इन महत्वपूर और दूरगामी परणाम लाने वाले कारकमों के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ अनेक अनेक सुबकामनाई देता हूँ साथियों सहकारिता भारत के लिए बहुत प्राचीन ववस्ता है हमारे सास्त्रों में भी कहा गया है अलपा नाम अपी वस्तु नाम अलपा नाम अपी वस्तु नाम संहती ही कार्य साधिका अर्थात छोटी छोटी वस्तु नाम थोड़े थोड़े संसाधन भी सब साथ जोड़ दिये जाते हैं तो उनसे बड़े कार्य सिद्ध हो जाते हैं प्राचीन ग्राम अर्थे ववस्ता में सहकार की यही स्वतंत स्फूर्थ व्यवस्ता काम करती रही है सहकार ही हमारे आत्म दिर्भर समाज का आधार हुआ करती थी सहकारिता केवल व्यवस्ता नहीं है सहकारिता एक भावना है सहकारिता एक स्पिरीट है सहकारिता की यह स्पिरीट कई बाप व्यवस्ताओं और संसाधनों की सिमाओं से परे आस्यरे जनक परणाम देते हैं एक प्रामानित तरीका है एक अलग मंत्राले के जरिये हम देश के इस सामर्थ को और कृषिक छेत्र की बिख्री हुई इस ताकत को ही एकत्र करने का भी यह बगीरत प्रयास है किसान उत्पाद संग एफ्पियोज का एक बहुती महत्मपण उधारण हमारे सामने है एफ्पियोज के माद्यब से आज गाओं के छोटे किसान भी उद्यभी बन रहे हैं अपने उत्पादों को विदेशों तक निर्यात कर रहे हैं हमने देश में दस हजार एफ्पियोज बनाने का लक्ष रखाता एक अलग सहकारिता मंत्रा ले होने के उसका नतीजा यह है कि देश में आठ हजार एफ्पियोज का गठन और रेड़ी हो चुका है कारियरत हो चुके हैं कई एफ्पियोज की सक्से स्टोरी की चर्चा आज देश के बाहर भी हो रही है इसी तरह एक और संतोस जनक बढ़ला यह आया है कि सहकारिता का लाब अब पशुपालकों और मच्छी पालकों तक भी पहुँच रहा है मच्छी पालन में आज 25,000 से ज़्यादा सहकारी इकाईयां काम कर रही हैं आने वाले पांच वर्सों में सरकार का लक्ष दो लाख दो लाख सहकारी समित्यां बनाने का है और इन में एक बड़ी शंख्या फिसरी सेक्टर की सहकारी समित्यों की भी होने जा रही है साथियों सहकारीता की ताकत क्या होती है गुजरात में मुख्यमंत्री के रूप में मैंने इस ताकत को अनुभव किया है गुजरात में अमुल्की सभलता की गाथा आज पूरी दुनिया जानती है हम सब दुनिया भर के बाजार में पहुँच चुके लिज्जत पापड के बारे में भी जानते हैं इन सभी आंदोलोनों को मुक्रूप से देश की महिलाओं ने ही लीड किया है आज देश में भी देरी और क्रशी में सहकार से किसान जुड़े हैं उनमें करोडों की संख्या में महिलाए ही है महिलाओं के इसी सामर्थ को देखते हुए सरकार ने भी सहकार से जुड़ी नित्यों में उन्हें प्रात्पिक्ता दी हैं आप जानते हैं कि हाल में ही मल्टी स्टेट कोपरिटिव सोसाइटी एक्ट में सुधार लाया गया है इसके तहट मल्टी स्टेट कोपरिटिव सोसाइटी के बॉर्ड में महिलाँ डायरेक्टर्स होना अनिवार्य कर दिया गया है हमारे देश में संसद में अगर नारी शक्ती मंदन अधिनियम क्वास होता है तो बहुत चर्चा होती है लेकिन ये उतनी ही ताकत वाला बड़ा महत्वपन कानून हमने बनाया है लेकिन बहुत कम लोग उसकी चर्चा करते हैं झाला एब करते हैं